Hello everyone, welcome back to my channel again. तो आज के वीडियो के अंदर मैं आपको लेके चलूंगी सरोजनी मार्केट और आपको दिखाऊंगी कि सरोजनी मार्केट के अंदर इस टाइम किस तरह की कलेक्शन आई हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। सबसे पहले सरोजनी के अंदर जब मैंने एंटर करा तो मैंने लेफ्ट साइड एंटर करा, तो लेफ्ट साइड जाने के बाद मुझे एक स्टॉल दिखा जिसके ऊपर हंड्रेड रुपीज़ के टॉप दिख रहे थे कुछ इस तरह के, और टू हंड्रेड के इस तरह के ट्रेंडिंग लोअर्स बहुत ज़्यादा थे। मतलब पूरे मार्केट के अंदर इस तरह के लोअर बहुत ज़्यादा थे एंड इस शॉप के अंदर इस लोअर्स की क्वालिटी बहुत अच्छी थी, मतलब जो उनकी इलास्टिसिटी थी वो भी बहुत अच्छी थी। नेक्स्ट हम थोड़ा सा आगे गए तो वहाँ पर कुशन कवर्स थे। कुशन कवर वो भैया 150 के पाँच कुशन कवर दे रहे थे जो कि बहुत अच्छे क्वालिटी के थे, जिप बहुत अच्छा था। मार्केट की स्टार्टिंग में ही आपको हंड्रेड रुपीज़ के स्लीपर और इस तरह की रिंग लाइट की काफ़ी शॉप्स दिख जाएंगी। रिंग लाइट की मार्केट के अंदर सिर्फ एक शॉप थी। नेक्स्ट हम थोड़ा सा आगे गए तो वहाँ पर ये ट्वेंटी रुपीज़ की इयरिंग्स मिल रहे थे जो काफ़ी सुंदर थे और दिखने में भी बहुत अच्छे लग रहे थे। उसी के जस्ट सामने एक हंड्रेड रुपीज़ का स्टॉल था जिनके पास बहुत ही अच्छी अच्छी ट्रेंडिंग टी शर्ट्स थी, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों के लिए, मतलब जैसे जिम के अंदर पहनते हैं इस तरह की काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स में टी शर्ट थी और वो हंड्रेड रुपीज़ की टी शर्ट थी। इनका कलेक्शन भी काफ़ी अच्छा था। अभी हम लोग वो हंड्रेड से वन नाइन्टी सिक्स वाले लेन के अंदर ही है। जस्ट उसी के सामने ये हंड्रेड रुपीज़ का एक शॉप था जिसके अंदर लोअर, टी शर्ट, प्लाजोज, निक्कर, शॉर्ट्स ये सब हंड्रेड रुपीज़ के थे। आप कोई भी सामान ले सकते हैं, उनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। वहीं पर उसी लेन में वहाँ पे टू हंड्रेड का एक स्टॉल था जहाँ पर बॉयज़ के शॉर्ट्स मिल रहे थे, डेनिम के अंदर, जीन्स वाले स्टफ में, पैंट वाले स्टफ में, वो भी बहुत अच्छे थे। नेक्स्ट यहाँ पर सिक्स हंड्रेड के प्लाजो सेट्स थे जो कि वो भैया फाइव फिफ्टी में मान गए थे, और थ्री हंड्रेड से टू हंड्रेड तक की कुर्तियाँ थी जो कि बहुत अच्छे ट्रेंडिंग डिज़ाइंस में थी। आगे चल के एक शॉप थी जिसके अंदर डोरमैट्स की काफ़ी अच्छी कलेक्शन थी। वहाँ पर आपको डोरमैट्स का भी काफ़ी अच्छा कलेक्शन मिलेगा और अलग-अलग रेंज के अंदर मिल जाएगा। यहाँ पर ये वाले जो डोरमैट्स हैं ये टू फिफ्टी के दो डोरमैट्स हैं। उसके बाद प्लाजोज जो थे वो टू हंड्रेड रुपीज़ के थे। आगे हम हंड्रेड, हंड्रेड रुपीज़ के प्लाजो भी आपको दिखाएंगे। उसी लेन के अंदर ये टू हंड्रेड की कुर्तीज़ की शॉप थी जिनके पास कुर्ती का काफ़ी अच्छा कलेक्शन था, मतलब प्रेगनेंसी में या फिर नॉर्मली घर के अंदर भी आप इस तरह की कुछ कुर्ती पहन सकते हैं, वो बहुत ही सुंदर लगेंगी और काफ़ी अच्छा लुक देंगी। ऑफिस गोइंग के लिए भी काफ़ी अच्छा स्टफ इस बार सरोजनी के अंदर आया हुआ था। थोड़ा सा और आगे चलने के बाद वहाँ पर आपको ये बहुत अच्छी चीज़ है कि इस तरह के भैया घूमते रहते हैं जो आपको फिफ्टी थर्टी रुपीज़ के बैग्स बेचते रहते हैं। नेक्स्ट आप लोगों के पास ये शॉप है जिसके अंदर हंड्रेड रुपीज़ की शॉप थी जहाँ पर डेनिम की टी शर्ट्स और वैसे टॉप्स, College going girls के लिए टॉप्स या फिर नॉर्मल टॉप्स आपको मिल सकते हैं। वन फिफ्टी रुपीज़ के टॉप थे ये। और इस तरह के शॉर्ट ड्रेसेस थे, देखिए इस तरह के ड्रेसेस थे और उनका स्टफ भी बहुत अच्छा था।
मैं आपको ये कहूँगी कि आप लोग सरोजनी डे टाइम में जाएं जिससे आप एक एक प्रोडक्ट को जो आप खरीदते हैं उसको अच्छे तरीके से देख सकें। इस तरह के टॉप्स से क्रॉस लाइनिंग के अंदर भी बहुत ज़्यादा आए हुए थे और जो इनर के साथ टॉप्स होते हैं ना वो भी बहुत ज़्यादा आए हुए थे और वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ के थे और इनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी लग रही थी, देखने में बहुत सुंदर लग रहे थे। नेक्स्ट ये शॉप जो थी this was shop number 194। इनका कलेक्शन बहुत अच्छा था और इनका रेंज भी बहुत अच्छा था। मतलब 200 से 250 की रेंज में इन्होंने बहुत अच्छा टॉप्स का, क्वाड्स का कनेक्ट कलेक्शन बहुत अच्छा था इनके पास। देखिए आपको दिख रहा होगा जो कलर्स है और जो क्वालिटी थी ना वो भी बहुत अच्छी थी। ऐसा नहीं था कि किसी तरह का कोई प्रॉब्लम दिख रहा हो। बाकी उसी के जस्ट सामने ये शॉप थी, उन्हीं भैया की शॉप थी ये भी। उन्होंने 150 के ये इस तरह के प्लाजोज लगा रखे थे अलग अलग प्रिंट के अंदर, कुछ वर्टिकल लाइंस में थे, कुछ चेक के अंदर थे, बट इनकी क्वालिटी और इनकी इलास्टिसिटी भी काफ़ी अच्छी लग रही थी। तो 150 के अंदर इस तरह के प्लाजोज बहुत ही अच्छे हैं। इनके पास नाइट सूट्स भी थे। तो 194 शॉप नंबर बहुत अच्छा था। ये बिल्कुल आईसीआईसीआई बैंक के साइड में है। और इसी के जस्ट सामने वाले स्टॉल के बारे में बात करूं तो वहाँ पर भी हंड्रेड रुपीज़ के काफ़ी सही टॉप दिख रहे थे मेरे को, बट वहाँ पर आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा। जैसे मैंने ये ट्रेंडिंग टॉप ढूंढा, ये बहुत ही सुंदर लग रहा था। इस तरह के कुछ देखिए शर्ट्स आपको मिल सकते हैं और वाइट शर्ट्स उनके पास काफ़ी अच्छे थे। देखिए इस तरह के कुछ शर्ट्स आपको मिल सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे अच्छे शर्ट्स थे, काफ़ी अच्छे अच्छे टॉप्स थे, बट आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा। और ये आपके सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ के थे, which was also very nice deal. ये बिल्कुल आईसीआईसीआई बैंक के सामने वाला था। इन भैया के पास हंड्रेड रुपीज़ के प्लाजोज थे जिनकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी थी। ये वो भैया है। उसके बाद जस्ट नेक्स्ट वहाँ पर एक कुशन की शॉप थी जहाँ पर मेरे को शिमरी कुशन लेने थे। इन भैया ने मेरे को 300 के दो शिमर कुशन्स दिए, which was also a good deal for me. इनके पास काफ़ी अच्छा कलेक्शन आया हुआ था। उसी के जस्ट सामने एक यहाँ पे जंक jewellery की शॉप थी जिनकी रेंज जो थी वो बहुत ही अच्छी लगी मुझे। मतलब इनकी रेंज जो थी वो फिफ्टी रुपीज़ से स्टार्ट होती है और वन फिफ्टी तक हाईएस्ट जाती है। फिफ्टी रुपीज़ की ये वुडन इयररिंग्स, जंक jewellery, जो स्टेटमेंट ज्वेलरीज होती हैं, और ये जो कड़े थे, कोई भी कड़े आप ले सकते हैं, वो सिर्फ फिफ्टी रुपीज़ के थे। मतलब फिफ्टी रुपीज़ के कड़े, it was just a very good deal. तो यहाँ पर इनकी कलेक्शन भी बहुत अच्छी थी, एकदम लेटेस्ट कलेक्शन लग रही थी। और ये भैया बोल रहे थे कि मेरी शॉप बहुत ज़्यादा फेमस भी है। तो उसके बाद इनके पास देखिए स्टेटमेंट jewellery का बहुत ही सुंदर कलेक्शन था। ये आप वेस्टर्न के साथ पहन सकते हैं, इंडियन के साथ पहन सकते हैं, तो ये jewellery बहुत सुंदर लगेगी। आगे चल के कुछ इस तरह की शॉप्स थी जहाँ पे आपको टॉप को ढूंढना पड़ेगा, बट जो उन्होंने डिस्प्ले में टॉप लगा रखे थे वो भी बहुत अच्छे थे and that was only for rupees hundred. यहाँ पर ये जो भैया की शॉप थी ये बहुत ही सुंदर कलेक्शन था इन भैया के पास। मतलब आप देख सकते हैं जंक jewellery का कलेक्शन इनके पास बहुत अच्छा था। Starting from one twenty one fifty rupees से लेकर इनका नीचे नीचे आते आते इनके जो रेंज थी वो कम होते जा रही थी। सबसे ऊपर वाले जो थे वो वन फिफ्टी के थे, देन उसके बाद हंड्रेड, एट्टी, फिफ्टी, सबसे कम फिफ्टी था इनके पास।
उसी के जस्ट साइड में ये फुटवेयर्स का शॉप था। ये अगर आप दूसरे गेट से एंट्री करेंगे ना तो ये आपको बिल्कुल सामने सामने आपको दिख जाएगा, जहाँ पर फूड कोर्ट भी है। तो इनके पास शूज़ की बेस्ट कलेक्शन थी, मतलब इनका कलेक्शन बहुत ही अच्छा था। जैसे कि अच्छे अच्छे ब्रांड्स के शूज़ थे इनके पास। मैंने इनसे पूछा कि ये कॉपी है तो इन्होंने साफ मना कर दिया। इन्होंने ये बोला ये किसी तरह की कॉपी नहीं है, बाकी बट इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी। बाकी कितना सच है कितना झूठ ये नहीं जान सकते, बट क्वालिटी जब मैंने इन्हें पहना तो ये बहुत ही अच्छे थे। ये जो मैंने ट्राई करे हैं ये मेरे को फाइव फिफ्टी रुपीज़ में दिए थे। उसके बाद बाकी जो इनके पास बूट्स थे वो भी बहुत अच्छे थे, थाउजेंड, वन, ट्वेल्व हंड्रेड। ये वाले जो बूट्स थे वो एट हंड्रेड रुपीज़ के थे। जो लॉन्ग बूट्स थे वो थाउजेंड से ट्वेल्व हंड्रेड की रेंज में थे, which was also a very good deal. आगे चलने के बाद ये कुशन की शॉप थी, बट इन भैया ने थोड़ा भी प्राइस कम नहीं कर रहे थे, ये बिल्कुल टू सेवेंटी फाइव पे अड़े हुए थे। आगे चल के वहाँ पर एक और शॉप थी, वो शॉप के अंदर जाने के बाद इनके पास थ्री फिफ्टी में कुर्तीज़ का बहुत अच्छा कलेक्शन आया हुआ था, मतलब बहुत ही सुंदर कलेक्शन थ्री फिफ्टी रुपीज़ में। सरोजनी के अंदर आप लोग टैटूज़ भी बनवा सकते हैं, वहाँ पे इस तरह के आप लोग को दिखते रहेंगे टैटू बनाने वाले भी। ये वाला शॉप तो बड़ा इंटरेस्टिंग था। ये भैया तो बिल्कुल ऐसा था कि इन्होंने H N M, Mango, Zara इस तरह का कुछ टी शर्ट्स का सेल लगाया हुआ था। नो डाउट टी शर्ट्स बहुत अच्छी थी और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की थी। मैंने इसमें से टी शर्ट ख़रीदा भी था। नेक्स्ट, बिल्कुल ग्रेफिटी लेन के बिल्कुल स्टार्टिंग के अंदर जाने से पहले ये एक स्टॉल लगा हुआ था हंड्रेड रुपीज़ का, और इन भैया की कलेक्शन टॉप्स के अंदर सबसे ज़्यादा बेस्ट थी। मतलब कि अगर आपको बिल्कुल, अ, बिल्कुल मॉडर्न मैंगो, एच एन एम या फिर कोई भी अच्छा ब्रांड जैसे ओनली इस टाइप की कोई ब्रांड्स का टॉप चाहिए तो आप इनको चेकआउट ज़रूर कर सकते हैं। इनके टॉप की कलेक्शन बहुत अच्छी थी और वो भी सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में। ये आपको बिल्कुल ग्रेफिटी लेन की स्टार्टिंग में मिलेगा। नेक्स्ट, ग्रेफिटी लेन नहीं गए तो कहाँ गए? सरोजनी के अंदर ग्रेफिटी लेन जाना तो बहुत ही एक लैंडमार्क हो जाता है। ग्रेफिटी लेन के अंदर हमेशा की तरह यहाँ की रेंज हंड्रेड से वन फिफ्टी के बीच में ही रहती है। इससे ज़्यादा यहाँ पर ख़रीदना तो बेकार है, मतलब कि इस लेन के अंदर ही यहाँ पर काफ़ी कुछ मिल जाएगा इस रेंज के अंदर। तो देखिए इनका कलेक्शन कुछ इस तरीके का था। ग्रेफिटी लेन की बाहर आते ही इस तरह के कुछ शिमर वाले टॉप थे, मैश टॉप थे, ये टू हंड्रेड रुपीज़ के थे जो इन भैया ने बताया था, बिल्कुल बिक्सी के सामने। बिक्सी के सामने ही एक नई शॉप थी, ये इन भैया ने एक स्टॉल लगाया हुआ था कॉर्नर के अंदर, और इनके पास भी जो लॉन्ग स्कर्ट्स, लॉन्ग जो ड्रेसेस होते हैं वो बहुत अच्छे थे, और जो स्कर्ट्स का या फिर लॉन्ग ड्रेसेस का रेंज था वो 200 से 300 के बीच में लाई कर रहा था, बट इनका कलेक्शन काफ़ी अच्छा था। सरोजनी के अंदर इस तरह के आपके हंड्रेड रुपीज़ के उसी लेन के अंदर, बिक्सी वाली लेन के अंदर हंड्रेड रुपीज़ के आपके बहुत सुंदर सुंदर क्यूट क्यूट आपको टॉप्स मिल जाएंगे, और जिनका प्रिंट बहुत अच्छा लग रहा था और क्वालिटी टच करने में भी बहुत अच्छी लग रही थी।
इस तरह के प्लेन टी शर्ट्स भी सरोजनी में मिल रहे थे, दैट वाज ऑफ 80 रुपीज़। उसके बाद हमें बहुत इंटरेस्टिंग शॉप मिली, जो भैया कह रहे थे कि ये रामदेव बना रहे हैं जीन्स, ये रामदेव की जीन्स है। तो ये वाली जीन्स जो थी वो 200 रुपीज़ की थी। नो डाउट इसकी क्वालिटी अच्छी थी, स्ट्रेचेबल थी काफ़ी ज़्यादा और इनके पास काफ़ी प्रिंट था। और ये भैया जो है वो ऑनलाइन डिलीवरी भी कर रहे हैं। तो ये बहुत अच्छी शॉप थी। देखिए इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, बटन्स बहुत अच्छे से स्टिच थे, ऐसा कुछ नहीं था। उसी लेन के अंदर, बिक्सी से आगे चलने वाली लेन के अंदर ये जो देखिए स्कर्ट्स, टॉप्स, स्कर्ट 150 रुपीज़ का और टॉप 100 रुपीज़ का। मतलब इनकी क्वालिटी स्कर्ट्स के अंदर ये बेस्ट है। अगर आपको स्कर्ट्स लेनी है तो आप इस शॉप को ज़रूर विज़िट करें। बिक्सी की लेन के अंदर ये शॉप है और उनकी स्कर्ट क्वालिटी ऑसम थी। उसके बाद इस तरह की पोलो टी शर्ट्स बहुत ज़्यादा मिल रही थी, 100 रुपीज़ की पोलो टी शर्ट थी। ये शॉप भी मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगी। 159 शॉप नंबर था ये। उसी के आगे 161 शॉप नंबर पे ये 300 रेंज का दे रहे थे इस तरह के कुछ शर्ट्स। नेक्स्ट स्टॉल्स का तो सरोजनी के अंदर हर चौथी पांचवी जो स्टॉल है वो आपको ये स्टॉल्स की मिल जाएगी। स्टॉल प्रिंट था वो अच्छा था। home decor के भी काफ़ी आइटम सरोजनी के अंदर दिख रहे थे, काफ़ी अच्छा कलेक्शन था। इस तरह की स्टेटमेंट jewellery भी काफ़ी अच्छी थी। बैग्स का कलेक्शन ये सारा का सारा उसी लेन का कलेक्शन है। 400 रुपीज़ के अंदर किसी भी कोई भी बैग ले लो, जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी का लग रहा था। बहुत सुंदर डिज़ाइन थे इनके पास बैग्स के, आप देख सकते हैं। ऑनलाइन यही बैग आपको 1200-1300 से कम का नहीं मिलेगा, बट इनके पास काफ़ी सुंदर सुंदर बैग्स थे जो कि दिखने में भी बहुत सुंदर लग रहे थे और उनकी चेन क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। सरोजनी के अंदर इस बार काफ़ी ट्रेंडिंग चीज़ें आई हुई थी, जैसे कि वो पजामे, इस तरह के बैग्स, चेन वाले बैग और टॉप का भी मुझे कलेक्शन काफ़ी अच्छा लगा। 50 रुपीज़ का ये स्टॉल था और इनके पास भी टॉप का बहुत अच्छा कलेक्शन दिया हुआ था। This is shop number 99 और शॉप नंबर 99 ये एकदम अंदर जाके टॉप टॉप्स की शॉप है। तो यहाँ पर इन्होंने डिस्प्ले में बहुत अच्छा लगाया हुआ था, मतलब ये एक अंदर अच्छा सा गोदाम सा बना रखा है इन्होंने और इसके अंदर काफ़ी सारी इस तरह के आपको वन पीस मिल जाएंगे। डिस्प्ले में इन्होंने वन पीस लगा रखे हैं और इनका कलेक्शन भी काफ़ी सही लग रहा था। मतलब अगर आपको बीच पे जाना है या फिर किस तरह का कोई भी कुर्तीज़ भी थी, ऐसा नहीं था, टॉप भी था, सब कुछ था, मतलब डिस्प्ले में लगा रखा था, बट इनका कलेक्शन काफ़ी सही लग रहा था मुझे और इनकी जो प्रोडक्ट की क्वालिटी थी वो भी सही लग रही थी और प्राइजेस भी इस वाले एरिया के अंदर बहुत ही अच्छे प्राइजेस थे, ज़्यादा के नहीं थे। कुर्तीज़ की रेंज जो थी वो टू फिफ्टी रुपीज़ की थी, बट क्वालिटी भी कुर्तीज़ की और डिज़ाइन कुर्तीज़ के बहुत अच्छे थे और काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग लग रहे थे। देखिए सरोजनी में इस बार बहुत अच्छी चीज़ ये थी कि सब ने प्रिकॉशन ले रखे थे, सब लोगों ने मास्क पहन रखे थे। बहुत ही अच्छी चीज़ है ये कि लोग ध्यान रख रहे हैं, बट शॉपिंग इज़ शॉपिंग, तो लोग रुक भी नहीं रहे थे, बट मास्क सभी ने लगा रखा था। जंग jewellery की या फिर ट्रेंडिंग jewellery की, ट्रेडिशनल jewellery की यहाँ पे बहुत सारी शॉप्स थी। शॉप नंबर 100, मतलब इनके पास बहुत ही सुंदर ड्रेसेस थी, जो प्रिंट्स थे ना, फ्लोरल प्रिंट्स जो थे ड्रेसेस के, वो बहुत अच्छे थे और प्राइस भी बहुत सही था इनका।
थोड़ा और आगे चलने के बाद इस तरह की कुछ वॉच की शॉप, स्टॉल्स छोटे छोटे फिफ्टी हंड्रेड रुपीज़ के शॉल स्टॉल्स आपको काफ़ी मिल जाएंगे। बट जो मैंने आपको लैंडमार्क्स बताए हैं उनकी क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी, काफ़ी डिफरेंट क्वालिटी थी। इनके पास भी शूज़ का अच्छा कलेक्शन था, बट इनकी जो रेंज थी वो थोड़ी सी मुझे ज़्यादा लगी as compare to the shop जो मैंने बिल्कुल आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी। उसके बाद इनके पास कुछ ऐसे एथनिक दिखने वाले बैग्स भी थे। यहाँ पर ये हंड्रेड रुपीज़ के केपरीज थी जो कि आप घर में पहन सकते हैं, बाहर पहन सकते हैं। इस तरह के कुछ इन्होंने स्टॉल लगा रखा था हंड्रेड रुपीज़ का, जहाँ पे आप हंड्रेड रुपीज़ में कुछ भी ले सकते हैं। मतलब इन्होंने पूरी सेल लगा रखी थी हंड्रेड रुपीज़ की। इस तरह का कुछ home decor आइटम्स थे जो कि आप परचेज़ कर सकते हैं। देखिए देन हम लोग आगे गए तो उसके बाद हम लोग को काफ़ी home decor का भी सरोजनी के अंदर बढ़ चुका है। मतलब पहले जब मैं जाती थी तो सरोजनी में इतना कुछ नहीं होता था home decor का, बट इस बार home decor में भी काफ़ी कुछ देखिए इस तरह के लैम्प्स भी बहुत ज़्यादा सरोजनी के अंदर आए हुए हैं एंड उनकी रेंज भी बहुत ही सही थी। मतलब कि टू हंड्रेड, फाइव हंड्रेड तक आपको एक अच्छा लैम्प मिल जाएगा। उसी के जस्ट साइड में यहाँ पर ये कुशन्स की शॉप थी। ये देखिए इस तरह का घर का क्रॉकरी का भी आपको छोटा मोटा सामान मिल सकता है। ये वाली पूरी शॉप जो थी वो आपकी टू फिफ्टी रुपीज़ के आपको बैग दे रही थी। अगर आप सरोजनी को अच्छे से एक्सप्लोर करें तो आप सरोजनी से खाली हाथ तो बिल्कुल नहीं आ सकते। इन भैया की कुर्तीज़ की कलेक्शन काफ़ी अच्छी थी। मतलब कि अगर आप गेट नंबर वन से एंट्री करते हैं तो आपको बिल्कुल स्टार्टिंग के अंदर ही ये वाली कुर्ती की शॉप मिल जाएगी। पहले हम लोग ने राइट लिया था, अगर हम सीधा आते ना तो ये बिल्कुल सेम सामने आपको शॉप मिल जाएगी। ये कुर्ती बहुत ही प्रिटी लग रही थी, ये मेरे को थ्री हंड्रेड रुपीज़ की मिली। उसी के आगे चलते चलते ये कुशन्स की कुछ शॉप थी। यहाँ पे देखिए कुशन की क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी, कुशन दिखने में भी बहुत ही अच्छे लग रहे थे। ठीक है, तो ये वाले जो तो दो कुशन थे इन भैया ने टू फिफ्टी के दो कुशन्स दिए थे। नेक्स्ट उसी के जस्ट सामने ये वाले जो कुशन्स थे वो वन फिफ्टी के थे विद कवर विद फिलर। मतलब ये तो बहुत ही अच्छा था, आप इसको ले जाएं और सुंदर से अपने घर के अंदर डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के आप लोग चाहें तो सेम भी ले सकते हैं, आप चाहें तो डिफरेंट भी ले सकते हैं। वन फिफ्टी के अंदर एक cushion with filler is a very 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 good deal. इस तरह का कुछ क्रॉकरी आइटम्स भी सरोजनी के अंदर काफ़ी ज़्यादा मिल रहा था। home decor के और भी चीज़ें थी, जैसे कि बहुत सारे स्टैचूज़ मिल रहे थे, बुद्धा के स्टैचूज़ थे, तो इस तरह के काफ़ी स्टैचू मिल रहे थे जिनकी फिनिशिंग भी बहुत अच्छी थी। आपको सरोजनी के अंदर इस तरह के स्टॉल्स मिलेंगे, फिफ्टी रुपीज़ के कड़े मिल जाएंगे। क्योंकि हमने बहुत शॉपिंग कर ली थी तो हमने उसके बाद वहाँ पर मोमोज़ खाए। देन यहाँ पर ये टेन रुपीज़ की जंक jewellery की शॉप थी, एक स्टॉल लगा रखा था भैया ने, तो टेन रुपीज़ के अंदर ये बहुत अच्छा था।
इस शॉप का कलेक्शन जो प्लाजो सेट्स का था वो बहुत ही अच्छा था। 350 की रेंज के यहाँ पे कुर्ते थे और प्लाजो सेट्स 550 से 600 की रेंज में थे, जो कि बहुत ही सुंदर थे। सरोजनी के अंदर हंड्रेड रुपीज़ के सन ग्लासेस मिल रहे थे और इस तरह की काफ़ी अच्छी अच्छी वॉचेस मिल रही थी जो कि आप ले सकते हैं, अफोर्डेबल होती हैं। नीचे बैठे थे कुछ लोग जो कि शूज़ बेच रहे थे, जो मतलब कि सैंडल्स बेच रहे थे, वो भी वन फिफ्टी रुपीज़ में। तो सरोजनी के अंदर ये सब कुछ नहीं है, बाकी और भी बहुत कुछ है। सरोजनी को एक वीडियो में हम बिल्कुल कवर नहीं कर सकते, तो हम इसका सेकंड पार्ट ज़रूर बनाएंगे। तो please stay connected with us and if you like this video then please like, share and subscribe my channel. Till then, take care, bye bye.